टेको मिडल स्कूल बास्केरपोर्ड क्लब जो की बहुत ही इंक्रेडबल टीम है इस टीम में पाँच ऐसे एक्सेप्शनल प्लेयर हैं जो की एक साथ आजाए तो उनको हराना नामुंकिन है और वो लोग कहलाते हैं दे जनरेशन आफ मिरेकल और उन लोग को हटा के एक और प देखके बहुत ज़्यादा है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा बड़ा और मस्कुलर होता है और फिर तभी वो अपना नाम लिखवा के वहां से जाने लगता है और जो उसको चाय दिया रहता है वो कब ओमोड के वो सीधर डस्बीन में बिना देखे फैक देता है और एकदम यह फॉर्म भूल गई हो और तभी वो रिको वो फॉर्म उठाती है और देखती है कि उसमें कुरुको का नाम लिखा हो रहता है और वो देखती है वो टेको हाई स्कूल का टीम मेंबर रह चुका है जहां पे कि वो बताती है कि जो टेको हाई स्कूल है यह वो ही टीम है जह पहले कुर्या मैं मैं इस टीम की मैनजरू हूँ और वो इस क्लब के ईड्वाइजर है। और फिर तभी पताती है कि समें अपने अपने शच्ट उतार लो और बोलते हैं। और फिर बोलते हैं उतार और चुप चाब। जको सब आपजोर्ड़्स पर लेते हैं। कि हाँ किसका कितना strength है, कौन कितने side jump और क्या क्या कर सकता है और ये सारी चीजे को उसके डाड के वेज़ से मिल लिए उसके डाड एक gym trainer है और वहाँ पे वो सारे कुछ absorb करते करते उसके अंदर ये skill आ गया कि वो देख की बता सकते है कि कौन कितना physical उसका अच्छा है और खराब है उसको number के form में सारा data मिल जाता है कि किसका physics सबसे ज़्यादा अच्छा है और खराब है और फिर रिको कागिमी का physics देखती है जहां पे कि जो कागिमी का physics होता है वो उसके expectations से भी बहुत ज़्यादा उपर होता है और वो बहुत ज़्यादा है यह देख के और फिर तभी हुगा उसको बोलता है कि क्या यह सब आखरी बंदा था और वो बोलता है कि नहीं इसमें एक और नाम लिखा हुआ है कुरुको नाम का जो कि टेको मीडल स्कूल से था मगर वो शायद आया नहीं तो हम लोग चलो अपना practice स्टार्ट करते है और तभी जो कुरुको होता है वो out of the blue आ जाता है और वो बोलता है कि मैं तब से यहीं पर हूँ और मैं यहां पर आया हूँ और तभी हुगा बोलता ह कि तुम यहां कब आये तो कुरुको बोलता है मैं यहां starting से हूँ और वहीं रिको अपने मन में सोचती है मैं इसको देख भी नहीं पाए जबकि यह starting से यहीं पे था और अपने मन में सोचती है यह वही टेको मीडल स्कूल से है ना जो कि generation of miracle के साथ था और सब लोग बोलता है कि यह हमें से खेलता था मकर हमने कभी इसको देखा क्यों नहीं और वहीं कागे मीची होता है उसको generation of miracle के बारे में बिल्कुल भी नहीं पता होता है कि वह लोग कौन होते हैं और फिर तभी वहां पर रीको पूल उसको कुरुको को बोलती है कि अपना टीशिट उतारो औ कुछ खास नहीं होता है सब बिलो एवरेज होता है और भी तरही तभी शीट होता है और हमें दिखाया है कागे मी बास्क्रिबॉल को प्रैक्टिस कर रहा होता है फिर कागे मी उसको बोलता है कि मैं अमेरिका से यहां आया हूं ताकि मैं एक सीरियस गेम खेल सकूं और क्योंकि तुम जनरेशन ऑफ मेरिकल के साथ थे और बोलता है कि दिखाओ मुझे तुम्हें कितना दम है और फिर जो कुरुको होता है वो बोलता है अच्छे ठीक है मैं भी चाहरा थे कि एक गेम हो जाया और पिर तभी वो लो गेम खेलने लगते हैं और जो कुरुको होता ह वो बहुत जादा सलो होता है और ये चीज कागेमी को नोटिस हो जाता है और वो अपने मन में सोच रहा होता है यह बहुत जादा ही सलो है और यिये जनरेशन ऑफ मिरिकल के साथ मैं बिलीव नहीं कर सकत тебе और फिर तभी कागेमी के ओब चिला देता है और बोलता थे तुम पर जो कागी मी होता है उसको गुस्ता है था और वो कुरुको का कॉलर पकड़ लेता है और वहीं कुरुको बोलता है कि मैं बस देखना चाहता है कि तुम कितने ज्यादा स्ट्रॉंग हो मेरे से और तभी जो कागिमी होता है वो कुरुकों को बोलता है कि तुम्हें बास्केटबॉल क्विट कर देना चाहिए क्योंकि तुम्हारे जैसा नहीं हूँ मगर मैं एक शैडो जरूर हूँ हुआ है बास्केट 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 और वहीं पें इॉसके सामने डिफेंडर होता है कि यह इतना जगता अच्छा कैसे खेल सकता है और फिर वहीं पर कागेमी जो होता है वो एक के बाद एक बास्केट किया जा रहा होता है और वहीं हमें दूसरी तरफ कुरू को दिखा जाता है जहां पर कुरू को बास्केट बॉल लेके खड़ा रहता और इदरो देख रहा होता ताकि उसके पास बॉल ना जा पाए और धीरे धीरे करके जो अपोनियन टीम है वो धीरे धीरे अपना स्कोर बढ़ा देती है और स्कोर हो जाता है 15-31 और वहीं पर कागेमी का टीम मेंबर बोलता है कि वो लोग बहुत ज़र स्ट्रॉंग है हम लोग उसको नहीं हरा सकते हैं और वहीं पर कागेमी उसका कॉलर पकड़ डाटने लगता है और वहीं पर जो अपना कुरू को आता है वो आ जाता है और उसके पैर पर जोड़ से लात मारता है और बोलता है कि के तुम थोड़ा शांत नहीं रह सकते हैं और फिर तभी वो लड़ने लगते हैं और वो लोग देख रहे होते हैं कि जो यह कुरू को है यह कब से इस टीम में खेल रहा होता है मगर उनको नूटीस नहीं होता है और फिर तभी सीन कट होता है और हमें दिगाया जाता है कि जो कुरू को होता है वो एक बंदे को बोल रह हैरन होती है और फिर हमें दिखाया जाता है कि एक बंदा कुरुकों को ball pass करता है और वो जो ball है उसके teammate के पास चला जाता है और फिर से basket कर देता है और फिर धीरे-धीरे करके ऐसी unbelievable pass आते रहते हैं उनके teammate के पास और वोंगों दिरे-धीरे करके और बॉल पास कर देता है और वहीं पर हमें रीको के द्वारा बताया जाता है कि जो कुरू को है वो बॉल को टच भी नहीं कर रहा और सिर्फ मिश डिरेक्शन के वज़े से बॉल को अपने टीम मेट के पास पहुचा दे रहा है और फिर जो रीको होती है वो समझ आती है यह वो 6th player होगा जो कि Generations of Miracle में खेलता है और फिर हमें दिखाया आता है कुरू को काफी अच्छा पास करता है और जो स्कोर है वो इक्वल होने ही वाला होता है और फिर तभी कुरू को पास बॉल दाता है और कुरू को ट्राय करता है बासकिट करने के लिए और वो जाते है ब और जो बास्केट के ऊपर बास्केट कर देता है और फिर तभी सीन कट होता है और हमें शाम का सीन दिखा एता है जहां पर कागे में ही जो होता है वो बहुत सारे कुछ बंस या जो भी खरीदता है और वो खा रहा होता है और तभी वो देखते कि कुड़ों को उसके सामने बै और जनरेशन ऑफ मेरिकल के बारे में कुरुको उसको बताता है कि कैसी जनरेशन ऑफ मेरिकल थे और वो लोग सेपरेट होके एक दूसरे से और अब खुद कर टीम बना के खेलते हैं और फिर तभी कागी में बोलता है मैं इन सारे बंदों को हराओंगा जो भी जनरेशन ऑफ मेरिकल से होंके और जो कुरुको होता है वो बोलता है कि तुम उनको नहीं हरा सकते क्योंकि वो बहुत ज़्यादा स्टॉंग है तुमसे और मैं तुम्हारा टालेंट देखानी है तो जो उसका शैडव है वो भी बहुत ज़्यादा तेज होता है और में तुम्हारा शैडव बनके तुमको जापान के सबसे बेस्ट प्लेयर बनाऊंगा और वहीं पर कागेमी स्माइल करता है जो अपना कागेमी होता है वो बास्केरपॉल के प्रैक्टिस कर रहा होता है और अब ही वो अपने मन में सोचने रखता है एक्जेक्ट यह जैनरेसं ऑफ मिरिकल कितनी जाथ स्ट्रॉंग है और फिर उसको बात च्रॉंग आज तरह को कहा रहता है और जो बोलता है कि जैनरेसं ऑफ मिरिकल तुमको बहुत सद्वा डिश्ट्रॉय कर देंगे और वहीं पर वो सारी सारी बाते याद करा रहा हुता है जो कि उसने रात को कया रहा है कि वो heh गीडोरी दो सी फाइट करेगा और जो कुल को ने उसको विखल रहा है कि वो मेरे लाइट का शैड़ stato heat बने रहा और उसको जापण को सबसे member नहीं हो हमारे team के और फिर तभी कागेमी रीको के पास जाता और इसको बोलते है एक team member का official form देना और रीको बोलती है तुम भी और कागेमी बोलता है कि तुम भी से मतलब और तभी रीको बताती है कि इससे पहले जो कुरू को आया था उसमें भी team member का form मांगा था और फिर रिको उसको फॉर्म देती और कागेमी फॉर्म लेकर जाने वाला होता है तब उसको बोलती है कि मुझे एमन्डे को 840 एम पर यह फॉर्म चाहिए ट्रेस के ओपर ठीक है और फिर तभी हमें दिखाया आता है जो अपना कागेमी होता है वो एक बोर्ड दे वो बोलता है कि शान्त रो इदर देखो शान्त एरिया है और फिर जो अपना कागेमी होता है वो उसका बाल पकड़ जो बोलता है कि तो मुझे मत सिखा हो और फिर तभी कागेमी अपने मन में सोचने रगता है कि जितने भी जनरेशनेंस ऑफ वेरिकल थे सब लोग एक स्ट करियर आगे बढ़ा सकते थे नहीं जो कुरु को है इसने करेव हैख और कियो और तब हे मीस को कुछ बोलने कि TOMोदल और B और घिंट और उने जड़लने हैं और ये लोग जलदी सेлекफा और हमको जाने दो और यहां से और अभी रीको बोलती है लेकिन उससे पहले तुम लोगों यह बताना चाहती हुं कि इस नहीं कि डिचलब बना था तब हम लोग ने प्रामिस किया था कि हम लोग अपना पूरे हंडड़ परसन लेंगे बासकेट्वाल को और मैं चाहती हूँ कि तुम लोग प्रामिस करो कि तुम लोग अपना hundred percent दोगे और तब ही कागमी बोलता है कि हाँ हम लोग hundred percent देंगे हम लोग काफी अच्छे player है और वहीं रिगो बोलती है कि मुझे पता है तुम लोग अच्छे player हो और तभी रीको बताती है कि पिछले साथ सबने ये चीच किया था और तुम्हें भी करना चाहिए और फिर तभी कागमी बोलता है कि अच्छे ठीक है मैं करूँगा और वो वहाँ से कूच जाते हैं और रेलिंग के ओपर जाके सीधा खड़ा होता है और वहाँ पर खड़े होके बोलता है कि सब लोग सुरो मेरा नाम कागमी है और मैं क्लास ये ये का हूँ और मैं पूरे जनरेशन साफ बिरिगत को हराऊंगा और जापान के सबसे बेस्ट प्लेयर बनके दिखाऊंगा और इसेमली में से कुछ लोग अपने मन में सोच रहे होते हैं कि ये लोग फीर से इस साल कर रहे हैं और तभी रीको बताती है कि अब next कौन जाने वाला है और वही पर सब लोग बोल रहाते कि मैं नहीं जाने और फिर एक बंदा रेडी होता जाने के लिए और वो जाता है और वो बहुत दीरी दीरी बोल रहाता है मकर वो इतना ज़़दे लंबा चवाड़ा बोलने लगता है कि Riko उसको एक लाजमार के हटा देती है और फिर बोलता है next कौन आ रहा है और फिर तभी एक बंदा आता है और वो बोलता है और तभी जैसे गुरू को बोलने जा रहा होता है तभी वहाँ पर एक टीचर आ जाता है और उसको बोलता है कि मुझे पता था ये तुम भी बास्केटबल वाले हो और फिर वहाँ पर उनको बैट के डाटने लगता है और फिर हमें इवनिंग का सीन दिखाया जाता है जहां कि कागर में फिरसे आपना इस्टाफ खरीद लेता और वो बैठ एक खाने लगता है और वह बात कर रहूखते है और तभी वह देखते कि फिरसे वहाँ अब कुरू को बैठा हूरा है और उन लेकर प्र window को बताता कि मेरा कशा बहुत टाइम से यह बोलना था झाल ने आ है नो मैटर वाट कुछ भी होजे हमको सिर्फ जीतना है और इस चीज के वज़े से एक चीज हम लोग पीछ एक चीज में हम लोग पीछे रहक है वह था कि टीम मेट और मैं चाहता था कि हम लोग लोग एक साथ मिलके खेले मगर इस यहां पर यह हुआ कि वो लोग स्टॉंग तो बनके मगर उनके अंदर टीम मेट का कोई कॉंसेप्ट ही नहीं रहा और इसलिए मैंने उनको छोड़ दिया और तब कागी में बोलता है तो तुमने डिसाइड के कि तुम लोग तुम बनाओगे यह खाओ कि हम लोग जापान का सबसे बेस्ट प्लेयर बनके दिखाएंगे और फिर हमें नेक्जे के सीन दिखाया रहता है जहां पर कि सब लोग खेड़की के सामने खाड़े रहते हैं और वहीं कागी में जाता है और देखता है कि वहां पर कुरुको ने अपन कि रहते हैं कि वो अपना गोल को अचीव करके दिखाएगा और वहीं पर जो रिकु होती है वो बोलती है कि हां यह एक्सेप्ट किया जा सकता है और फिर हमें ड्रेसिंग रूम का सीन दिखाया रहता है जहां पर कि जो शिंजी होता है वो देखता है कि उसके सामने मैगजि दूम्हारा क्यों नहीं है और वह कुर्ण को बताता है कि कि जब मेरे इंटर्व्य लेने हैं आया ते सब लोग भूल गाये और अच्छा ये हो सकता है और उनलोग रोनने लगते हैं उसके लिए और फिर तभी वहाँ पर एक बंदा आता है और वह बोलता है कि जो हमको approval मिल गया है अपना match खेलने का और वो बोलता है कि जो coach है वो उचलते उचलते आरे थी, मतलब skipping करते वह आरे थी जहांपे एक बंदा आता है और वह अपने बंद में सोच आता है अच्छा ये सेरिन स्कूल है ये तो काफी ज़्यदा क्लीन है और वहाँ पे इतने भी लड़किया होती है वह बोलते हैं ये तो कोई इतना ज़्यदा हॉट लडगा है है और यह दो को कितना लंबा भी है और कितना ज़ादा है और फिल तभी हमें अंदर का स्था Jak बास्केट बॉल खेल रहे होते हैं वहीं फर्मनी ऑसकेट भला को पास करता करता है और अपना के सामने बेंदा बंदा बहुत एक हैरन रही के जाता है और यह इसे इसनल फिर दूसिर साइठ से निंगल जाता है और फिर दोछोन बंदा को क्टा Cover न ञDENता है और वो जो kagami महीं और पोर फिरसे एक फेक करता है यह कि वो बास्केट बॉल थे और फिर बीचे गूम जाता है और सिधा बास्केट कर देता है और यह सब देखके वहाँ पर सब लोग बहुत ज़ले हैरां हो जाते हैं और तभी सब लोग वहाँ सब उसकी थाड़िव कर रही होते हैं और वहाँ पे हमें वह नया बंदा दिखा जाती है जो कि कागयमी को देख रहा था और हलका सा स्माइल करता है और तभी वहाँ पर सब लोक बात कने लएते हैं कि ये जो काई जो हाई स्कूल है इसमें एक जेनरेशन आफ मेरिकल है और वहीं ये बात सुनके जो अपना कागी में होता है वो काफी जदा खुश हो जाता है और बोलते हैं कि मुझे एक एक स्पेक्ट नहीं था कि मैं एक जेनरेशन आफ मेरिकल के साथ बड़े जल्दी खेल तो बोलता कि हां बहुत टाइम हो गया है तुमसे मिले हुए कैसे हो तुम और फिर तभी वहाँ पर कीशे सब को बताने लगता है कि जैसी मुझे पता चला कि हम लोग का मैच होने वाला सेरीन हाइ स्कूल के साथ तभी मुझे याद आया कि जो कुरुक है वहाँ पर एक स्टूडेंट है तो मैं उनसे मिलने के लिए आ गया और वहीं पर एक बंदा कीसे के वारे में पढ़ रहा हुता है मैगजीन में कि जो कीसे है उसने अपने सेकंड येर में बास्केट बाल लोग लेता है और वहीं पर बोलते कि तुम क्या कर रहते है और जो कागिमी वह होता है वह पोलता है कि सौरी मैं तुमारा रियूनियन इंट्रप्ट कर रहा हूं मगर मुझे तुम से पूछना है कि कह तुम मेरे साथ वन-on-one खेलो के अभी और वहाँ पर जो कीसे होता है तो थोड़ी बनागे साथ आजीव फेस बना के बोलता है अचा चलो ठीक है खेली लेते हैं और फिर तभी आमीं दिखाया रहता है अपने कीसे होता है और कागिमी दूनों के दुनों one-on-one करते हैं और जहां पर के कीसे होता है वह सेम स्ट्रिक कागिमी के उपर अपनाता ह जो कि कागमी ने थोड़ी देर पहले किया था और तभी रीको अपने मन में सोचती है कि हाँ उसको किसी ने बतायाता है कि जो कीसे है वो जैसी किसी का भी मूव देखता है और तुरूंत उसको कॉपी कर लेता है और वहीं पर जो कागमी होता है वो अपने मन मन में सोच रहता मुझे पता नहीं था कि तुम इतना गंदा परफॉर्म करोगे और फिर कीसे के पास जाता है और उसको बोलता है कि चलो एक साथ हम लोग खेलते हैं तुम मेरे स्कूल आजा हो और हम लोग एक साथ खेलेंगे तुम यहाँ पर रहोगे तो तुम अपना जो टैलेंट है वो तब से मुझे मेरा जो थाट है वो चेंज हो गया और जीतना ही सब कुछ नहीं है उपर से मैंने कागिमी को प्रामिस कर दिया है कि हम लोग साथ में मेलके जनरेशन आफ मिरिकल को हराएंगे और वहीं पर अपना जो कागिमी होता है वो उठता है और अपने मन में सोच रहा होता है कि यह एक प्लेयर था है जनरेशन आफ मिरिकल से और यह इतना ज्यादा स्ट्रॉंग है और बाकी के जो चार जनरेशन आफ मिरिकल हैं वो कितने ज्यादे स्ट्रॉंग होंगे और इस बात से वह बहुत दाख खुश होता है